जय माता दी, हैप्पी थर्सडे। देख लेते हैं आज का क्या है टैरो का हिसाब किताब। तो सबसे पहले तो देखते हैं टैरो, बहुत अच्छा कार्ड निकला है, अपॉर्चुनिटीज़ का कार्ड है। यूनिवर्स की तरफ से आने वाले फ्यूचर के लिए कोई ना कोई ऐसा इशारा मिलेगा जो कि आपकी अर्निंग से रिलेट करेगा और कहीं ना कहीं ये इमोशनली भी आपको कुछ चीज़ें फील कराएगा। आ, दूसरा जो कार्ड है फीमेल एनर्जीज़ के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है। उनकी जॉब, वर्क प्लेस से रिलेटेड कोई ना कोई उन्हें बहुत अच्छी गुड न्यूज़ मिलेगी, पर उन्हें जो है इस चीज़ पर फोकस करना है, ना कि कहीं अपने जैसे इमोशंस पे काबू रखना है। देखिए, जो एनिमल स्पिरिट गाइड है वो भी यही कह रहा है कि जब आप अपने आप पर फोकस करेंगे तभी आप अपनी चीज़ों में विनिंग पोजीशन को ला पाएंगे या विनिंग कर पाएंगे अपनी चीज़ों में। तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि आज बिल्कुल भी समय बर्बाद नहीं करना है किसी की बातों में या सोशल मीडिया पे किसी भी चीज़ में अपना समय आज बर्बाद ना करें, क्योंकि ये जो आज का दिन है कहीं ना कहीं आपको फ्यूचर से रिलेटेड कोई ना कोई इशारा ज़रूर देगा। और ख़ास तौर पर फीमेल्स के लिए तो बहुत अच्छी पोजीशन का कार्ड निकला है। तो इमोशंस पे थोड़ा काबू रखें, माइंड को थोड़ा चलाएं, अपॉर्चुनिटीज़ आपके हाथ में है, उन्हें सिर्फ आपको फोकस करना है। इन सभी मैसेजेस को क्लेम करिएगा, तभी जो वाइब्रेशन है आपके साथ कनेक्ट होंगी और वो आपके लिए वर्क करेंगी। अगेन जो है एंजल्स आपको कुछ ना कुछ इशारा दे रहे हैं, तो आज के जो दिन है नंबर्स के थ्रू या साइन के थ्रू या किसी जैसे कहते हैं ना फ्रेगनेंस के थ्रू एंजल्स आपसे कनेक्ट होंगे। तो thank you universe, thank you angels, thank you spirits guide ज़रूर कहिएगा और इस मैसेज को क्लेम ज़रूर करिएगा।